NDS News की रिपोर्ट ज्यादा चानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें इसके आलावा मुख्य अंतर उन घटकों में नहित है जो इसे उपयोगी बनाने के लिए स्टील में जोड़े जाते हैं यानि स्टेनले स्टील और काबन स्टील को उनके अलाइंग तत्वों और उनकी रचनाओं द्वारा विभेदित किया जा सकता है इस विदियो में स्टील और स्टेनले स्टील के बीच क्या अंतर होता है के बारे में हम आपको बताएंगे एक, स्टील, लोहा और काबन को जोड़ कर बनता है, जिससे लोहा और कडग हो जाता है, इसे प्लेन काबन स्टील या हलका स्टील माइल्ड स्टील के रूप में भी जाना जाता है, इसमें कमगल नांक वाली उच्च काबन सामगरी होती है, दूसरी तरफ स्टेनले स्टील में एक उच्छ क्रोमियम सामागरी होती है जो स्टील की सतय पर अद्रिशे परत बनाती है जिससे इसे धुंदला या बाहरी परत को खराब होने से बचाया जा सकता है 2. स्टेनले स्टील में क्रोमियम, निकल, नाइटोजन और मुलेबडिनम आदी मिलाकर तयार किया जाता है स्टेनले स्टील जंग प्रतिरोधी है और स्टील में ऐसे पदार्त नहीं होते है जिसके कारण उसमें दाग और जंग लग जाता है Stainless Steel में जंग chromium की कारण नहीं लगता है Chromium एक अद्रिश्य, पतली और पक्षपाती oxide परत बनाता है जिस से Stainless Steel की सतह निश्क्रिय हो जाती है इसके लिए Chromium Steel में होना अनिवारे है और साथ ही oxygen युक्त वातावरन यह निश्क्रिय परत नीचे की धातू को हवा और पानी से कवर करके बचाता है अगर परत पर खरोच भी होती है तो खुद ठीक हो जाती है 3. स्टील और स्टेनले स्टील की ताकत 4. स्टेनले स्टील की तुलना में थोड़ा अधिक मजबूत होता है क्योंकि इसमें काबन होता है इसके आलावा कठोरता के मामले में यह स्टील की तुलना में भी कमजोर होता है 4. कारबन स्टील स्टेनले स्टील की तुलना में कम संशारन प्रतिरोधी है